मलिक मार्किट में फिर से चला बुल्डोजर एंटी इंक्रोच्मेंट की बात की जाए तो एक बार फिर से MG हेक्टर शोरूम को बुल्डोजर की मदद से जो है आज एंटी इंक्रोच्मेंट वहाँ पे चल रही है उनको तोड़ने का जो काम है वो फिर से चल रहा है आपको याद होगा कि बीते शनिवार भी बुल्डोजर मलिक मार्किट में चल रहा था MG हेक्टर शोरूम को तोड़ा जा रहा था उसी समय लोगों की जो वहाँ पे एक जमावडा इकठा हुआ था उन सब में जो है स्थीती खराब हो गई उसके बाद लोगों द्वारा पत्थरवाजी की कुछ लोगों को उसमें डिटेन भी किया गया है और कुछ को अरेस्ट भी किया है आपको बता दें कि आमादनी पार्टी के मलिक महरास को भी इसमें वरगलाने के मामले में और वहाँ पर इस तरीके के बयान देने के मामले में गिरिफ्तार किया था जिनको कल रात ही छोड़ा गया है आपको बता दूँ आज सूबे से फिर से एंक्रोज में ड्राइव शुरू हो चुकी है और मलिक मार्केट में एमजी हेक्टर शोरूम को जो है वो आज फिर से गिराया जा रहा है आम जनता से वहाँ जाने के लिए मना किया है मीडिया कर्मियों को भी आगे जाने के लिए मना किया गया है आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कितनी पुलीस परशासन जो है यहाँ पे मजूद है और उन सब की मौजूदगी में फिर से यह ड्राइव जो है वो श्टार्ट की है और मीडिया कर्मियों को भी वहाँ पे जाने के लिए मना किया है लोगों को भी वहाँ पर आस पास नहीं आने दिया जा रहा जो पैदल चल रहा है उनसे भी पूछताज की जा रही है